मेरे प्रिय छात्रों, अगर आप MP police, MPPSC परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं MP gk के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। अगर आपने मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान पढ़ा है तो आप वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि यहाँ पर आपका टेस्ट लिया जाएगा। तो सभी छात्र जल्दी से ऑनलाइन आ जाएं, आज की क्लास कर देते हैं स्टार्ट यहीं पर। पहला क्वेश्चन देख रहे हैं स्क्रीन पर आप, very very most important question है, MP gk का टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में अक्सर पूछ लेते हैं। माखनलाल चतुर्वेदी समारोह मध्य प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? आज का वो क्वेश्चन देख लें आप, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करना है आपको सही आंसर क्या होगा। दोबारा बता देता हूं मैं एक बार आपको, माखनलाल चतुर्वेदी समारोह मध्य प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? ठीक है, तो आपके पास चार ऑप्शन है, ग्वालियर, जबलपुर, होशंगाबाद, भोपाल। करेक्ट आंसर क्या होगा आप सभी कमेंट करें। तो बच्चों नोट कर लें, माखनलाल चतुर्वेदी समारोह मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में मनाया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, बी आंसर यहाँ पर बच्चों करेक्ट होगा, नोट कर लें, जबलपुर होगा। ठीक है, कभी-कभी जबलपुर ऑप्शन में नहीं दिया जाए आपको तो बच्चों खंडवा दिया जाता है, खंडवा नोट कर लें। तो उस कंडीशन में माखनलाल चतुर्वेदी समारोह का सही आंसर होगा आपका खंडवा। आपको चार ऑप्शनों में खंडवा या जबलपुर मिलेगा, दोनों ऑप्शन साथ नहीं मिलेंगे, ठीक है, नोट कर लें, खंडवा होगा या जबलपुर होगा। अगर खंडवा है तो खंडवा सही आंसर होगा, जबलपुर दिया जाएगा तो जबलपुर आपका सही आंसर माना जाएगा, ठीक है। और हम थोड़ी बात कर लेते हैं माखनलाल चतुर्वेदी जी के ऊपर। लोग उन्हें पंडित जी कहते थे, हिंदी के महान कवि थे। और अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए माखनलाल चतुर्वेदी समारोह का प्रारंभ कब हुआ, तो नोट कर लें उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ सतासी में इसका शुभारंभ हुआ, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी से मनाया जा रहा है माखनलाल चतुर्वेदी समारोह। ले चलेंगे हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन, नोट कर लें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ब्रह्म राक्षस नामक पुस्तक की रचना किसने की? आंसर जानते हैं कमेंट करें। MP police में कई बार पूछ चुके हैं इसको, ठीक है, MPPSC में भी आते हैं MP gk के क्वेश्चन, तो वहां आपका एक क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, ब्रह्म राक्षस नामक पुस्तक की रचना किसने की? कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर सेकंड का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा गजानन माधव मुक्तिबोध। नोट करते चलें आप, MP police MPPSC की स्पेशल क्लास है, स्पेशल क्लास है बच्चों आप सभी के लिए, तो क्लास को सिंसियरिटी पूर्वक देखें। क्वेश्चन नंबर थर्ड है स्क्रीन पर, कैसा चांद बना देती है किसकी रचना है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। बच्चों हमारा टारगेट रहेगा एक महीने हम MP gk कवर करेंगे, इसके बाद MP current affairs देखेंगे, इसके बाद खेल कूद और विविध पढ़ेंगे, यानी MP police MP PSC परीक्षा की पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी, ठीक है। और हमारी सारी क्लास आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगी, ठीक है। कैसा चांद बना देती है किसकी रचना है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड, कैसा चांद बना देती है किसकी रचना है? नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर थर्ड का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है, माखनलाल चतुर्वेदी। नोट कर लें, कैसा चांद बना देती है किसकी रचना है, करेक्ट आंसर होगा इसका माखनलाल चतुर्वेदी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ले चले हम आपको। क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट जरूर करेंगे सही आंसर क्या होगा। आता है आंसर क्वेश्चन तो, तो आंसर दे दोगे, नहीं तो नोट कर लें। निम्नलिखित में से किस साहित्यकार को हिम तरंगिणी के लिए 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? Very very most important question है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में किस साहित्यकार को हिमतरंगिणी के लिए 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फोर का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फोर का यहाँ पे बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी। अगर आपसे पूछ लिया जाए माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म किस जिले में हुआ, ठीक है, तो आप क्या बताओगे? होशंगाबाद जिले के बाबई नामक ग्राम में माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फाइव, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे। वीरों का कैसा बसंत हो किसकी रचना है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फाइव का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा, वीरों का कैसा हो बसंत, इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए करेक्ट होगा, सुभद्रा कुमारी चौहान। नोट कर लें, सुभद्रा कुमारी चौहान की फेमस रचना है झांसी की रानी, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, नोट कर लें। वीरों का कैसा हो बसंत किसकी रचना है? सुभद्रा कुमारी चौहान। इसके अलावा झांसी की रानी को भी याद कर लें, सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। कालिदास सम्मान में कितनी राशि दी जाती है? Very very most important question है, आपको कमेंट करना है सही आंसर क्या होगा। कालिदास सम्मान में कितनी राशि दी जाती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
सिक्स का आंसर नोट कर लें, ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, दो लाख की राशि दी जाती है कालिदास सम्मान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, आंसर जानते हैं तो कमेंट करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर था सेवन स्क्रीन पर, फड़के स्टूडियो मध्य प्रदेश में किस जिले में स्थित है? Very very most important question है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। बच्चे इसमें गलती कर देते हैं, ठीक है। अधिकांश छात्र बताते हैं इसका आंसर भोपाल होगा, तो भोपाल आपका गलत है। फड़के स्टूडियो मध्य प्रदेश के बच्चों धार जिले में है, नोट कर लें, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। ग्वालियर, रीवा, भोपाल नहीं होगा, ठीक है, धार करेक्ट आंसर होगा, नोट कर लें। Question number eight, very very most important question है, आंसर जानते हैं कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा मध्य प्रदेश का पुरस्कार खेलों से संबंधित नहीं है? आपके पास चार ऑप्शन है, विक्रम अवार्ड, विश्वामित्र, एकलव्य और शिखर अवार्ड। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, हम आपको सबसे पहले तो बता दें बच्चों, नोट करते चलें। विक्रम अवार्ड है ना, अगर आपसे पूछ लिया जाए इसकी शुरुआत कब हुई, ठीक है, ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा खेल अवार्ड है विक्रम अवार्ड, ठीक है। इसकी शुरुआत हुई थी आपकी उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ नब्बे में शुरुआत हुई, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा खेल अवार्ड है। विश्वामित्र अवार्ड, इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। एक खेल के प्रशिक्षकों को दिया जाता है, खेल में जो अच्छा जो प्रशिक्षक मतलब सिखाते हैं, जिन प्रशिक्षकों के खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करते हैं उनके प्रशिक्षकों को दिया जाता है विश्वामित्र अवार्ड मध्य प्रदेश में। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई। अब है एकलव्य अवार्ड, अच्छा क्वेश्चन है, ये छोटे मतलब कम आयु के खिलाड़ियों को दिया जाता है, ये भी मध्य प्रदेश का है एकलव्य अवार्ड। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई, ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे में हुई। अब आपसे पूछा क्या गया है, मध्य प्रदेश का कौन सा खेलों से संबंधित अवार्ड नहीं है, पुरस्कार नहीं है। विक्रम अवार्ड बिल्कुल है, विश्वामित्र एकलव्य। बच्चों इसका करेक्ट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन होगा, ठीक है, शिखर अवार्ड। इसका, इसका मतलब इसकी शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत 1900, नोट करते चलें, 1980 में इसकी शुरुआत हुई। शिखर अवार्ड की शुरुआत 1980 में हुई। अगर आपसे पूछा जाए फिर शिखर अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, फिल्म के क्षेत्र में, रंगमंच के क्षेत्र में दिया जाता है शिखर अवार्ड। नोट कर लें, आपका डी आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा, डी आंसर। पूछा क्या था, मध्य प्रदेश में कौन सा पुरस्कार खेलों से संबंधित नहीं है, शिखर अवार्ड आपका करेक्ट आंसर होगा डी ऑप्शन, क्योंकि ये फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है, फिल्म, रंगमंच के क्षेत्र में, संगीत के क्षेत्र में साहित्यकारों को दिया जाता है, ठीक है, शिखर अवार्ड। अगर इसकी राशि की बात कर ले, कितना पैसा दिया जाता है इसमें, है ना। तो आप हमें कमेंट करके बताओगे, ठीक है, एक लाख, दो लाख, तीन, चार, पाँच लाख, आपके पास ऑप्शन है, आपको कमेंट करके बताना है शिखर अवार्ड में कितनी राशि प्रदान की जाती है विजेता को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, question number nine, Prabhat Joshi award Madhya Pradesh में किस खेल में दिया जाता है? Very very most important question है, नोट कर लें, ये तो एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आता ही है मलखम्ब से। प्रभात जोशी अवार्ड बच्चों मध्य प्रदेश में किस खेल में दिया जाता है, नोट कर लें, मलखम्ब, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ए ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। ये मध्य प्रदेश का प्रादेशिक खेल यानी राज्य का खेल है, ठीक है, तो मलखम्ब करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टेन क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी की लंबाई कितनी है? कमेंट करेंगे, आंसर जानते हैं तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नर्मदा नदी की लंबाई पूछा है, हम आपको बता दें बच्चों, नर्मदा नदी की लंबाई, ठीक है, टोटल टोटल यानी कुल लंबाई कितनी है, तेरह सौ पंद्रह किलोमीटर है इसकी, तेरह सौ पंद्रह कुल है नर्मदा नदी की लंबाई। और मध्य प्रदेश में कितनी है? मध्य प्रदेश में एक हजार सतहत्तर, ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, नोट कर लें। <coughs> मध्य प्रदेश में नर्मदा की लंबाई है कुल तेरह सौ पंद्रह किलोमीटर, जिसमें मध्य प्रदेश में है एक हजार सतहत्तर किलोमीटर। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ये कितनी है? मध्य, ये तो कुल लंबाई है, कुल लंबाई है तेरह सौ पंद्रह किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह स्क्रीन पर, विश्वामित्र पुरस्कार मध्य प्रदेश में किस क्षेत्र में दिया जाता है? ठीक है, अभी हम आपको पहले भी बता चुके हैं, कमेंट करना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, कौन सा है विश्वामित्र अवार्ड? तो नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर होगा बच्चों बी ऑप्शन होगा, खेल में अच्छे प्रशिक्षण के लिए, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, बी आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा। खेल में अच्छे प्रशिक्षण के लिए विश्वामित्र पुरस्कार दिया जाता है। और आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए इसकी शुरुआत कब हुई, तो कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी शुरुआत हुई। नोट करते चलें आप लोग, उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी शुरुआत हुई। इसमें कितनी राशि दी जाती है? एक लाख।
ठीक है, खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है मध्य प्रदेश में। ठीक है, प्रशिक्षण के लिए उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी शुरुआत हुई, एक लाख तक की राशि इसमें दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें। बच्चों आपको अच्छे लग रहे हैं क्वेश्चन तो आप कमेंट जरूर करें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर बारह, मध्य प्रदेश में कितने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं? Very very most important question है, बच्चे इसमें अक्सर गलती करते हैं अक्सर। तो मध्य प्रदेश में कितने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर बारह का यहाँ पे बच्चों करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन होगा, मध्य प्रदेश में एक भी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नहीं है, जीरो बटे सन्नाटा। नोट कर ले, बारह का ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मध्य प्रदेश के कितने जिलों से कर्क रेखा निकलती है? Very very most important question है, इस पर स्टार लगा दो, एग्जाम में आएगा। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के कितने जिलों से निकलती है? कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सभी छात्र सही आंसर देंगे। थर्टीन का बच्चों सी ऑप्शन करेक्ट होगा, मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से कर्क रेखा निकलती है। ठीक है, नोट कर लें कौन कौन से चौदह जिले हैं, जानकारी तो होनी चाहिए ना आपको। नोट कर लें, उज्जैन, रतलाम, आगरा, नहीं आगर, आगर मालवा है ना, आगर है बच्चों, राजगढ़, सीहोर, भोपाल, विदिशा, रायसेन, सागर, दमोह, जबलपुर, कटनी, उमरिया, शहडोल। ठीक है, कुल चौदह जिले हैं जहां से कर्क रेखा निकलती है मध्य प्रदेश से। ठीक है बच्चों, आगर मालवा है वो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा, स्टार लगा दो। शुंग साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? Very very most important question है स्क्रीन पर फोर्टीन, कमेंट करेंगे। शुंग जो साम्राज्य था, ठीक है, इस, इसके रा, इसका राजवंश कौन था? पुष्पमित्र शुंग नाम था, एक ब्राह्मण साम्राज्य थे। ठीक है, इनकी राजधानी कहाँ पर थी? फोर्टीन, फोर्टीन का बच्चों ए आंसर करेक्ट होगा आपका विदिशा। नोट कर लें, ये विदिशा वालों को तो अच्छे से पता होगा, लेकिन जो बाहर के हैं जैसे कि ग्वालियर, मुरैना, इन लोगों को नहीं पता होगा, तो नोट कर लें। शुंग साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? विदिशा, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। ये ब्राह्मण राजवंश नेता थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला मैग्नीज अयस्क के लिए प्रसिद्ध है? कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का बच्चों करेक्ट आंसर किया होगा। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला मैग्नीज अयस्क के लिए प्रसिद्ध है? नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन का बच्चों ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका बालाघाट। MP PSC, MP police के लिए very very most important question है, चाहे आप पटवारी परीक्षा की तैयारी कर रही हैं, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की वेरी वेरी अति अति इंपॉर्टेंट अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर 16 है स्क्रीन पर, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा हाईवे मध्य प्रदेश से नहीं गुजरता? क्वेश्चन नंबर 16, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। 16 का बच्चों कमेंट करें, 16 का बी आंसर करेक्ट होगा, N H four. N H four highway Madhya Pradesh से नहीं गुजरता, नोट करते चले N H four. Question number 17, answer जानते हैं कमेंट जरूर करेंगे। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा प्रादेशिक राजमार्ग है, कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 17 का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश का सबसे लंबा प्रादेशिक राजमार्ग है, कमेंट करें। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बच्चे इसमें गलती कर देते हैं अक्सर। क्वेश्चन नंबर 17 का सी आंसर करेक्ट होगा, एस एच नाइनटीन। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 17 का सी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 18 कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा, स्टार लगा लें, अच्छा क्वेश्चन है। कौन सा राज्य मध्य प्रदेश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, गुजरात। कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर क्या होगा बच्चों? कौन सा राज्य मध्य प्रदेश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर नोट कर लें, ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, उत्तर प्रदेश सबसे लंबी सीमा साझा करता है। अब आप हमें कमेंट करके बताएंगे कौन सा राज्य है जो मध्य प्रदेश से सबसे कम सीमा साझा करता है, सबसे कम, ठीक है, कमेंट करेंगे आप। क्वेश्चन नंबर 19 है स्क्रीन पर, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला राजस्थान की सीमा पर नहीं है? Very very most important question है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला राजस्थान की सीमा पर नहीं है? गुना, नीमच, अलीराजपुर, मंदसौर। कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 का बच्चों सी आंसर क्या होगा, सी आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट, कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर नोट कर ले बच्चों, सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा अलीराजपुर, नोट कर लें, सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा अलीराजपुर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 स्क्रीन पर कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है, स्टार लगा दो, एग्जाम में आपकी आ सकता है, आप कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। Lakshmibai national institute of physical education Madhya Pradesh में कहाँ पर स्थित है? सभी छात्र सही आंसर देंगे, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। <coughs> Lakshmibai national institute of physical education Madhya Pradesh में कहाँ पर है, नोट कर लें। 20 का बच्चे यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा, ग्वालियर में है। कहाँ पर है? रेलवे स्टेशन के पास में है। इसकी शुरुआत कब हुई, इसकी स्थापना कब हुई, नोट कर लें, उन्नीस सौ सत्तावन।
ठीक है, नोट कर लें आप लोग। Lakshmibai national institute of physical education Madhya Pradesh में ग्वालियर में है, स्टेशन रेलवे स्टेशन के पास में है। उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी शुरुआत हुई। तो मेरे प्रिय छात्रों, हम आपसे फिर मिलेंगे MP gk के नेक्स्ट पार्ट के साथ। ठीक है, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक जरूर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बच्चों घंटी दबा दें, जिससे कि जब भी हम लेटेस्ट वीडियो बनाएंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप हमारे चैनल के माध्यम से MPPSC, MP police परीक्षा की संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी सभी विषयों की लाइव क्लास प्रारंभ कर दी जाएगी। धन्यवाद।